Hello friends, myself Milind Kumar Gautam और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आज आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, वो है organic केमिस्ट्री कन्वर्जन्स। स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही इसी टाइप के क्वेश्चन में होते हैं और ज़्यादातर तो ये सोचते हैं कि ये क्वेश्चन छोड़ देना ही सही रहेगा। अब इसमें होता क्या है, रिएक्शन सभी स्टूडेंट्स को याद होती हैं, लेकिन उन रिएक्शंस को कहां पर किस तरीके से सिस्टमेटाइज तरीके से यूज करेंगे वो नहीं आता है, और यही इन क्वेश्चन का मेन पार्ट है। मेरा सजेशन ये है कि आप organic केमिस्ट्री कन्वर्जन्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा रिएक्शंस प्रैक्टिस करके याद रख सकें, क्योंकि रिएक्शंस को याद रखना है तो यही क्वेश्चन सबसे बेस्ट है। ठीक है, मैं आपको एक एक करके सभी चैप्टर्स के कन्वर्जन्स बताऊंगा। इस चैप्टर इन कन्वर्जन्स को देखने के पहले आप श्योर हो जाइए कि आपको चारों चैप्टर की रिएक्शंस याद हैं या नहीं। पूरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस होंगे। अगर आप बीच में देखेंगे तो उसमें समझ में नहीं आएगा आपको। सबसे पहला conversion है मिथनॉल टू Ethanol, और ये है, यहाँ पर देख रहे हैं आप, एक कार्बन से दो कार्बन कर, करने हैं, यानी ये है स्टेप अप conversion. ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए C H three O H plus S O C L two, ये क्या है, थायोनिल क्लोराइड। इससे क्या होता है, जो Cl होगा वो OH को रिप्लेस कर देगा और क्या बनेगा, C H three C L plus S O two plus S C L. अब ये जो C H three C L है, इसकी रिएक्शन करवाएंगे के सी एन से, पोटेशियम साइनाइड से। इसमें क्या होगा, ये जो Cl है वो सी एन से रिप्लेस हो जाएगा, K C L as a by product remove हो जाएगा और बनेगा C H three C N. अब आपने देखा यहां पर एक कार्बन है, यहां दो कार्बन हो चुके हैं। जब भी कार्बन बढ़ाना हो एल्काइल हैलाइड से या फिर alcohol से, आप यही यूज कीजिए। एल्काइल हैलाइड से बढ़ाना है तो डायरेक्टली ये यूज हो जाएगा, alcohol से बढ़ाना है तो पहले आप एल्काइल हैलाइड बनाएं और उसके बाद ये रिएक्शन लगा दें। जो भी स्टूडेंट इसके साथ इसकी रिएक्शन करवाएगा वो गलत होगी। रिएक्शंस को डिस्कवर नहीं करना है, हमारे पास जो रिएक्शन अवेलेबल है हमें सिर्फ वही रिएक्शन करनी है। अब ये C H three C N बन गया, C H three C N का करेंगे आप कंप्लीट हाइड्रोलिसिस, H plus लिखेंगे यहां पर कंप्लीट हाइड्रोलिसिस।
ठीक है, अगर आपने इनकम्प्लीट हाइड्रोलिसिस किया है इस साइनाइड का तो बनेगा एमाइड। साइनाइड यानी नाइट्राइल के इनकम्प्लीट यानी पार्शियल हाइड्रोलिसिस से बनता है एमाइड, और जब हम कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हमें मिलेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो यहां पर क्या होगा, सी एच थ्री, और ये जो सी एन है वो चेंज हो जाएगा सी ओ ओ एच में, दो कार्बन हो चुके हैं। अब इसके ऊपर आप लगा दीजिए पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट, जैसे कि L I A L H four, A L H four ether second H two O H plus. तो यहां पर दो कार्बन है, बनेगा C H three C H two O H. ये लीजिए, ये बन गया इथाइल alcohol. तो ये conversion था मेथनॉल टू Ethanol. अब करते हैं उल्टा conversion, Ethanol टू मेथनॉल। आपने नोट कर लिया होगा, मैं इसको रब कर रहा हूं, ठीक है। अब है Ethanol टू मेथनॉल, यानी कार्बन जो है वो डिक्रीज करना है to methanol. C H three C H two O H, इससे क्या बनाना है, सी एच थ्री ओ एच, ठीक। अब इसमें सी एच टू ओ एच, इसमें लगा दीजिए पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जैसे कि acidified solution of K M N O four, powerful oxidising agent. तो ये जो alcohol है, प्राइमरी alcohol, वो किस में चेंज हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में, C H three C O O H. अब आपको क्या है, कार्बन कम करना है, यहां पर आप लगा दीजिए decarboxylation, N A O H plus C A O, ये क्या है, थ्री रेशियो वन, इसको क्या कहा जाता है, सोडा लाइम। ये है डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेशन मतलब रिमूवल ऑफ कार्बोक्सिल ग्रुप, यानी आप ये ट्रिक समझ लीजिए कि जो इसके बगल में जो भी अल्काइल पार्ट है वो इस एच से अटैच हो जाएगा। देखिए इन इन क्वेश्चन का फायदा ये भी है, रिएक्शंस भी मेमोराइज हो रही हैं। सी एच थ्री एच मतलब C H four plus by product होगा N A two C O three. अब आप ले लीजिए C H four plus C L H nu. H nu मतलब फोटोकेमिकल क्लोरिनेशन। तो जो sp3 hybrid पर हाइड्रोजन होगा, sp3 carbon पर जो हाइड्रोजन होगा वो किससे, Cl से सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। क्या बन गया, CH3Cl plus HCl। अब उसके बाद यहां पर लगा दीजिए KOH aqueous, तो ये जो Cl है वो OH से सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, CH3OH। ठीक, तो ये क्या बन गया, ethanol to methanol, ethyl alcohol to methyl alcohol. ठीक है, तो ये हो गए आपके दो conversion. अब और आगे पढ़ते हैं, आगे के conversion क्या है देख लेते हैं। आगे का conversion है मेथनामीन टू इथेनामीन, ये अमीन चैप्टर से है, वो देख लेते हैं, आपने नोट कर लिया होगा। अब मैं इसको रब कर देता हूं। मेथनामीन टू इथेनामीन, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ethanamine to methanamine and methanamine to ethanamine. सबसे पहले हम करते हैं मेथेनम अमीन यानी मिथाइल अमीन टू इथेनामीन। ये है CH3NH2, इससे बनाना है CH3CH2NH2। ठीक है, एक कार्बन से दो कार्बन। अब इसमें आप लगा दीजिए HNO2, nitrous acid. Nitrous acid से प्राइमरी अमीन कोई भी हो वो रिएक्शन करके क्या बनाता है, alcohol डायरेक्टली। क्या बनाएगा, CH3OH और N2 gas, N2 gas निकल जाएगी। अब आपको क्या काम रह गया कि एक कार्बन आपको बढ़ाना है। तो सिंपल सी बात है, जो हमने पिछले conversion में यूज किया था आप वही यूज कीजिए। SOCl2 क्या बना दिया, CH3Cl plus SO2 plus HCl। अब जब CH3Cl है उसकी रिएक्शन होगी KCN से, क्या बनेगा, CH3CN plus KCl। अब जो CH3CN है इसके ऊपर आप लगा दीजिए reducing agent LiAlH4, LiAlH4 ether दूसरा H two O H plus. तो जो CN है यानी साइनाइड है वो क्या बनाएगा? Primary amine, C H three C H two N H two. ये लीजिए, ये रिएक्शन आपको फॉर्मेशन ऑफ अमीन में मिल जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से मेथनामीन टू Ethanamine मिल गया आपको। अब हम बनाएंगे Ethanamine टू मेथनामीन, यानी कार्बन को कम करेंगे। इसको आपने नोट कर लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूं। अब है Ethanamine टू मेथनामीन, यानी ethyl amine to methyl amine, C H three C H two N H two, इससे बनाना है C H three N H two. ठीक है, ये बनाना है। इसमें C H three C H two N H two, यहां पर भी वही चीज एच एन ओ टू लगा दीजिए आप, क्या बनेगा? मैंने बताया कोई भी प्राइमरी अमीन एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करके alcohol बनाता है। C H three C H two O H बन जाएगा, एन टू गैस निकल जाएगी, C H three C H two O H. अब इसमें आपको एक कार्बन कम करना है, तो क्या करेंगे आप, के एम एन ओ फोर लगा दीजिए, तो क्या बन जाएगा? कार्बोक्सिलिक एसिड सी ओ ओ एच। ये लीजिए। अब इस कार्बोक्सिलिक एसिड यानी एसिटिक एसिड पर आप लगा दीजिए अमोनिया और हीट। ये क्या है? अमोनोलिसिस। तो इससे क्या बनता है? Amide, C H three C double bond O N H two, ये बन गया acetamide, C H three C double bond O N H two. इसमें आप लगाएंगे N A O H plus B R two. ये है Hofmann bromide degradation reaction, H B D reaction. तो इससे क्या होगा, ये जो कार्बन है वो इसके पास चला जाएगा, C H three N H two, ये बन गया आपका फाइनल प्रोडक्ट। तो ये थे चार conversion जो step up and step down reaction से होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आए हुए conversion है, आप बुक में देख सकते हैं, प्रीवियस ईयर की बुक लेकर उसमें देख सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम चार पांच conversion और करेंगे। ठीक है, इसी तरीके से प्लेलिस्ट देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Best of luck.